और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना सिंघाड़े के आटे के द्वारा तैयार रोल जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। आप इसको किसी भी व्रत उपवास में बना के तैयार कर सकते हैं या फिर कुछ हल्का फुल्का खाने का मन किया तो बिना व्रत के भी इस रेसिपी को बना के तैयार कर सकते हैं। थोड़े से आलू और थोड़े से सिंघाड़े के आटे के द्वारा बन जाती है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। सिंघाड़ा रोल बनाने के लिए हमने पांच उबले हुए आलू लिए हैं जो पूरी तरह से ठंडे हैं। पहले हमने आलू को उबाल के रख दिया था। जब आलू पूरी तरह से ठंडे हो गए उसके बाद ही रेसिपी को बनाना शुरू करिए। इस आलू को करीब चार से पाँच घंटे पहले ही उबाल के रख दिया था। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो और रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ आलू फ्रिज से निकाल के हमने आलू का उपयोग नहीं करना है। अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो आलू को निकाल दीजिए, एक से दो घंटे में वो एकदम ठंडा हो जाए उसके बाद ही उपयोग करिए। अब हमने एक कद्दूकस ले लिया जिसके द्वारा इस आलू को घिस के तैयार कर लेते हैं, क्योंकि ठंडा आलू रहेगा तभी ये रेसिपी एकदम से परफेक्ट बन के तैयार होगी। आप चाहें तो इसको एकदम से अच्छी तरह मैश करके भी तैयार कर सकते हैं, पर घिसे हुए आलू द्वारा ये रेसिपी एकदम परफेक्ट बन के तैयार होती है। और इस तरह देखिए पूरे आलू को हमने घिस के तैयार कर लिया। अब इसके अंदर बारीक कटे हुए हरे धनिया के पत्ते डाल दिए, लगभग चार से पाँच टेबल स्पून। थोड़ा सा इसके अंदर हमने घिसी हुई अदरक को डाल दिया। दो इसके अंदर हमने हरी मिर्च को बारीक टुकड़े में काट के डाल दिया। स्वाद के अनुसार आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल दिया। अब इसके लिए एक कटोरी हमने सिंघाड़े का आटा लिया है। ग्राम में ये आटा सौ ग्राम है। इसी आटे के द्वारा इस रेसिपी को बना के तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसके लिए कुट्टू का आटा ले लीजिए या फिर राजगिरे का आटा भी इसके अंदर उपयोग कर सकते हैं। आप इसके अंदर सावा का चावल भी पीस के मिला सकते हैं। और इस तरह देखिए आलू के अंदर अच्छी तरह सिंघाड़े के आटे को हमने मिला लेना है। अलग से इसके अंदर हमने किसी पानी का उपयोग नहीं करना है। आलू सिंघाड़े के आटे को गूंथते जाते हैं और एकदम से डो फॉर्म में ही आ जाता है। इसके अंदर हमने 50 ग्राम आटे का उपयोग कर लिया है और दो से तीन टेबलस्पून आटा इसके अंदर हम और डाल देते हैं। और इस तरह देखिए दो से तीन टेबलस्पून आटा बच गया, तो इसके अंदर कुल मिला के हमने लगभग पचहत्तर ग्राम आटे का उपयोग किया। बहुत ज़्यादा आटा भी नहीं डालना है। इस तरह देखिए एकदम से गूँथ के तैयार हो गया। इसको एक बोल के अंदर निकाल के रख लेते हैं। हाथों को धुल के साफ करने के बाद इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके अंदर से थोड़े से मिश्रण को लेते हैं और लेने के बाद इसका रोल बना के तैयार कर लेते हैं। उससे पहले हाथों पे अच्छी तरह से तेल को लगा लीजिए। जो भी आप व्रत में तेल की खाना पसंद करते हैं उसको हाथों पे लगाने के बाद ही इसको एक रोल की तरह बना के तैयार कर लीजिए। जैसा छोटा बड़ा साइज आपको बनाना हो उसी तरह से बना के इसको तैयार कर लीजिए, या फिर आप इसकी टिकिया बना सकते हैं, पकौड़े की तरह भी बना के तैयार कर सकते हैं। हमारे चैनल पे बहुत सारी हेल्दी रेसिपियाँ और साथ ही साथ व्रत वाली रेसिपियाँ शेयर किया, आप उनको वहाँ से देख सकते हैं। और इस तरह देखिए सारे पीस को हमने बना के तैयार कर लिया। गैस पे पहले ही हमने तेल रख दिया था, तेल गर्म हो गया।
एक बार में करीब छः से आठ पीस को इसके अंदर डाल देते हैं और डालने के बाद इसको दो मिनट तक ऐसे ही रहने देते हैं। सिंघाड़े के आटे के द्वारा अगर आप कोई भी रेसिपी बनाते हैं तो उसको फ्राई करते समय एक से दो मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए और फिर दो मिनट बाद इसको हमने पलट देना है और दोनों तरफ से हल्का गोल्डन कलर होने तक इसको फ्राई कर लेते हैं। इस रेसिपी को फ्राई करते समय गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करके तैयार करते हैं। इसको निकाल लेते हैं और दूसरे बैच को इसके अंदर डाल देते हैं। ये रेसिपी मीठी चटनी, तीखी चटनी दोनों के साथ बहुत अच्छी लगती है। इस रेसिपी को बना के आप दो से तीन दिन फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। जब आपको फ्राई करना हो तब आप इसका वो निकाल के फ्राई कर लीजिए। और इस तरह देखिए हमने सारे को फ्राई करके तैयार कर ली। बहुत ही कम तेल के द्वारा ये फ्राई होकर तैयार होती है। जितनी देखने में अच्छी लग रही है, यकीन मानिए दोस्तों खाने में उससे कहीं ज़्यादा ये रेसिपी टेस्टी लगती है। कुछ चटपटा नाश्ता खाने का मन किया तो व्रत में आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। मुझे कमेंट करके बताइए ये रेसिपी आपको कैसी लगी। स्वाद के साथ साथ सेहत का भी ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।